ग्रह नक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रु सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अचारे धर्मेंद शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं डेनिक राशी फल या राशी फल नो मार्च दो हजार बाईस बुद्धुवार का दि फाल गुन महा के शुक्रपक्षी की सब्दमीतती झी है कृति का नामक नकषट रहेगा तथा वृरश बराशी में चंद्रमा बिद्धिमान रहेंगे चंद्रमा जो के अपनी उच्छ राशी में विराजित रहेंगे दिशासुल कि अगर हम बात करें तो उत्तर दिशा में आरंभ कर सकते हैं हरा धनिया सूखा धनिया या फिर धने की डाल रहुकाल जो की दो पहर 12 बजह से आरंभ हो कर के एक बच के 23 मिनट तक रहेगा य Angeles 12 बजह से लेकर के लेख कि 10 बजह तक रहेगा रहुकाल की दोरान कोई भी शुबिया मांगली कारिक्रम आपको संपन्न नहीं करना है हलाकि राहुकाल का निर्णाय आप अपने क्षेत्र के पंचांग अत्वा के लेंडर के नुसर कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई स्थानों पर माना जाता है और कई स्थानों पर नहीं भी माना जाता है विराजीत रहेंगे इस देनिक ग्रह गोचर के नुसार मेश मिटल सिंग तुला एवन धनु यह पांच राशियां सबसे डिक भागशा ले रहेने वाली है दिन इनके लिए उपलब्दी कारस साबित होगा कारिक्षेतर में एक नई उचाई इनको प्राप्त हो सकती है धानलाप के सांसाथ इनको मान सम्मान पद प्रतिष्ठा के भी उत्तम अउसर प्राप्त हो सकते हैं यादि बेरोजगार है तो रोजगार के भी उत्तम अउसर प्राप्त होंगे और जिस काम में ये कई दिनों से डटे हुए हैं वो काम इनका पूर्ण होने वाला है। कुल मिलाकर के पांच राशी वालों के लिए दिन सबसे विशेई साबित होगा। अब हम आपको मेंस से लेकर के मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी पर बताने जा रहे हैं। हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंत्य तक जरूर देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेस राशी की। भागिशाली अंक नो होगा, भागिशाली रंग आपका लाल होगा। अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की। जीवन को सकारात्मक नजरिये से समझने की कोशिश करे। इससे आपके अंदर चल रही कई गलत फेमिया सुलच जाएगी। धर्म और अध्यात्म के प्रति आपका बड़ता विश्वास भी आपको शांती और मानसिक सुख प्रदान करेगा। बच्चों को अपनी पड़ाई में और अधिक ध्यान देने की आउशकता है। इसलिए फालतू की गतिविधियों से अपना ध्यान ठाए। किसी नजदी की मित्र या रिस्तिदार से मामूली बात को लेकर के वैचारिक मदभेद उत्पन हो सकते हैं। इसलिए किसी भी बात को ज़्यादा तूल न दे। और उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि आप सफेद रंग की कोई भी मीठी वस्तू जैसे मिस्री या शकर खाकर के घर से निकलते हैं। तो आप का देन शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक छे होगा। भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा। अब हम बात करते हैं मितुन राशी की घर में रिष्टदारों का या महमानों का आगमन होगा तथा आपसे विचारों का आधान प्रदान घर के वाटावरन को खुश्चनुमा बनाएगा अपने महतुपूर्ण काम आप निप्टाने का प्रयास करेंगे युवाओं को आपसी वारता लाप से अपनी किसी समस्या का समाधान मिल जाएगा बच्चों पर कठोर नियंतरन न रख करके मित्रवत व्यभार रखे इससे आसानीशे वे अपनी समस्याओं के आपके साथ शेयर कर पाएंगे और उपाई के रूप में हरी सबजी का दान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका आसमानी होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की मन और अंजन और हास परिहास में आपका समय वितित होगा हलका फुलका आराम करने का आउसर भी आपको मिलेगा उर्जा से आप भरपूर महसूस रहेंगे घर की जर्वत संबंदी कारियों में आपकी विस्ता बनी रहेगी बच्चों के साथ उनके क्रिया कलापों में रुची जाहिर करना उनके आत्म इश्वास को और अधिक बढ़ाएगा घर की किसी महत्वपूर्ण वस्तू के खोने या चोरी होने की संभावना है किसी पर इलजाम लगाने से पहले अच्छी प्रकार से परताल अवश्य करे और अपनी वस्तू को सम्हाल कर रखे ओफिस के कुछ कामों को घर पर भी समय आपको देना पड़ सकता है और उपाई के रूप में भगवान गणेश जी के मंदिर में यदि आप लड़ू चड़ाएंगे तो आपका दिन शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग पीला होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की पारिवारिक सदस्यों की सुक्स विधाओं का ध्यान रखने के प्रति आपका पूर्ण समर्पन भाव रहेगा किसी सामाजिक गतिविधी में आपका महतुपूर्ण योगदान होने की वजह से आप सम्मानित होंगे कोई आर्थिक परिशानी होने से आपके मित्र आपकी मड़ट के लिए ततपर रहेंगे परंतु कभी-कभी आपके विचारों में बहुत अधिक वहम वा संक्रिनता परिवार के लोगों के लिए परिशानी का कारण बन सकती है इसलिए अपने व्यभार व विचारों में लचीलापन बना कर रखना अति आवश्यक होगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय एक लौंग या फिर इलाइची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका कैसरिया होगा अब हम बात करते हैं कन्या राशी की किसी समयच से भी संस्था में आपका विशेस योगदान रहेगा जिस कारण आपको मान सम्मान व यश भी प्राप्ती होगी आपके अपनी व्यक्तिगत काम काफी हद तक सुचारू रूप से संपन होते जाएंगे अटके हुए रुके हुए काम भी आपके पूर्ण हो जाएंगे रुका हुआ पैसा भी आपको अचानक प्राब्त हो सकता है कोई अचानक ऐसी खुशकबरी मिलेगी जिसका बहुत दिनों से इंतजार था उस कारण से परिवार में अच्छी खुशियां व्याप्त होगी और किसी अंजान व्यक्ति के विवाद में बिल्कुल न पड़े क्योंकि उसकी वजह से आपको परिशानिया उत्पन न हो सकती है उपाई के रूप में भर से निकलते समय यदि आप मिठाई के रूप में कोई भी मिठी वस्तु खा कर निकलते हैं तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आज किसी भी गती विधी में दिल के बजाए दिमाग से काम लेना आपके लिए अधिक फाइदेबन साबित होगा निकट संबंधियों के साथ प्रापर्टी को लेकर गंभीर और लाब दायक चर्चा होगी घर में कोई धार्मिक आयोजन संपन हो सकता है काम की अधिकता की वजह से स्वभाव में चर्चडापन रहेगा जिसका असर परिवार की विवस्था को खराब कर सकता है अपने स्वभाव को सकारात्मक बनाए रखने के लिए आपको पॉजेटिविटी बहुत आवश्यक होगी तथा सकारात्मक लोगों के साथ चर्चा करेंगे तो निश्चे ही आपके स्वभाव में एक सकारात्मक आपको नजरिया महसूस होगा और उपाई के रूप में भागवान विश्णू जी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं वरश्चिक रासी की घर के बड़े बुजुर्गों तथा वरिष्ट व्यक्तियों के साथ कुछ समय आपका वेतित होगा उनके अनुभवों को आत्म साथ करना आपके जीवन को कुछ सकारत्मक पहलूँ से अउगत कराएगा बच्चे भी अनुशासित तथा अग्याकारी रहेंगे स्वास्त में हलकी पुल की परिशानी रहने की वजह से आपके कुछ काप अधूरे रह सकते हैं परन्तु तनाव को अपने उपर हावी न होने दे पहरिवारिक व्यक्तियों का उचित सहयोग आपको चिंता से मुक्त रखेगा अर्थिक स्थिति में सुधार होगा धनलाब होगा नए काम की आप योजना बनाएंगे तथा जो काम बहुत दिनों से अधूरे या अटके पड़े हैं उनमें भी आपको सुधार महसूस होगा उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि किसी भी गरीब व्यक्ति को दूद का या दहीं का दान आप करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की राजनितिक गति विधियों से जोड़े मित्र आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगे तथा उनके साथ लाबदायक मुद्दों पर विचार विमर्श होगा समय का भरपूर फाइदा उठाए मरोरंजन संबंदी कारियों में आपका समय बेतित होगा अपने व्यक्तिगात कारियों में किसी बहारी व्यक्ति को शामिल न करे कोई आपकी गति विधियों का नाजाईस फाइदा उठाकर आपको नुकसान पहुँचा सकता है बच्चों की गती विधियों पर तथा उनकी संगत पर आपको नजर रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में यदिया भगवान विश्णु जी के मंदिर में कैसर या हल्दी चड़ाएंगे तो आपका डिन शुफलदाई थाबित होगा आपका भगिशाली अंक दो होगा भगिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की सामाजिक कारी करताओं के साथ उनकी गती विधियों में पूरा सहयोग करना आपको महत पुर्ण मुकाम हासिल करवाएगा आपके व्यक्तित्तु के सामने आपके विरोधी परास्त हो जाएंगे कहीं से कोई ऐसी खुशखबरी मिलेगी जिससे परिवार में खुशियों का माहौल निर्मित होगा कोई भी योजना बनाने या क्रियानवित करने से पहले पुनर विचार करना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में भगवान हनुमान जी के मंदिर में एक नारियल चड़ाना आपके लिए शुफफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं कुम्पराशी की अपना अधिक्तम समय आप अपने घर के अटके हुए रुके हुए कारियों में वेतित करेंगे इस्थाई संपत्ती भूमी भवन वाहन संबंदी कारिय भी आपके संपन हो जाएंगे घर परिवर्तन की आप योजना बना सकते हैं कोई शुभ और मैंगलिक कारिक्रम भी आपके मन में चलते रहेंगे जिनके विशय में आप कुछ कारिय भी संपन करेंगे और संतान संबंदी कोई चिंता आपको परिशान करेगी कोई खुशकबरी ऐसी मिलने वाली है जिससे आपकी चिंताएं लगभग समाप्त हो जाएगी उपाई के रूप में यदि आप काले तिल शंकर भगवान के मंदिर में चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज आपका अधिक्तम समय पारिवारिक लोगों के साथ व्यतीत होगा और घर की सुक्सुविधा संबद्धी कार ये भी आपके पूर्ण हो जाएंगे अधिक समय आप जो है अपने क्रिया कलावपों में व्यतीत करेंगे रुके हुए अटके हुए काम आपके परिवार के सायोक से संपूर्ण हो जाएंगे भावनात्मक संबंद और अधिक मजबूत होंगे आपकी जो शंकालू या जित की प्रबत्ती है उसको परिवर्तन करना चाहिए थोड़ा सा व्यवहार में लचीला पन रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में चट के उपर पक्षियों को दाना डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा और आपका भाग गिशाली अंक एक होगा भाग गिशाली रंग आपका औरेंज होगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्यकर लीजे आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जैसी कृष्ण सादर धन्यवाद